तक कोस्टल हमारा है और कितने पोर्ट्स है हमारे देश में, कितने बड़े-बड़े पोर्ट्स है, यह मतलब हम 25 करते हैं, 25 मिलियन और चेना 210 से लेके 500 मिलियन डील करता है, हम कितने पीछे हैं, हमारे एक्सपोर्ट्स क्या है, हमारे इंपोर्ट्स क्या है, हमारे पोर्ट्स कब हम आगे बढ़ पाएंगे यह कानिया कब तक यह चलते रहेंगे इस बात पे भी वो सक्ती से सोचने के जुरूरत है इन बातों को समझने के जुरूरत है मैं एक बात और कहने चाहूंगा आपसे आज देश में एक दंदा चल रहा है प्रदानमंतरी जी ही कुद कहते हैं मैंने खुद सुना है टीवी पे गौर्वर्मेंट आज नो बिजनेस to do business क्यों नहीं भईया समझ में नहीं आता गौर्वर्मेंट का तो काम है बिजनेस करना चाहिए ज़ करना चाहिए अपने जिम्मदारी से हटने वाला सरकार तोड़ी होता है जिम्मदारी निमाना चाहिए आज क्या हो रहे socialization of the losses privatization of the profits जहाँ नुक्सान होता है ठोक दो जनता पे बत बता दो उनको डरा दो के भाई यह नुक्सान आ गया गाटा हो गया लेहाज बढ़ो डिजल बढ़ो ग्यास बढ़ो फाला न बढ़ो डिम्का न बढ़ो जिसमें profit होता है वो privatize कर दो बेहाद अंदाद उन privatization क्यों किये जा रहे किसलिए किये जा रहे देगे कितना तमाशा होता है बिजली के तो मामला है हम हमारे देश में इतना जबर्दस्त बिजली दे सकते है इसके लिए भी कोई अमेरिका की मदद नहीं है नहीं चाहिए नहीं वर्ल्ड बैंक का ना कोई international treaty है किसे अन्य देश चाहिए हमारे कोई जुरूरत ही नहीं है बहुत आसानी से हम अपने पावर के अंदर अपने सम्विदान के अंदर हमारे सम्विदान के चेत्रचाया में बहुत जबर्दत चवबीश गंटा उच्य गुनवत वाला पावर दे सकते है बिल्कुल दे सकते है संभव है इसलिए संभव है कोईला खदान इतने हैं अमारे पास इंडिया है 361 बिलियन टन्स of coal reserves 361 बिलियन टन्स मैंने दिया है आपको कागजों में है आप लोग बात में देख लीजिए तफसिल से, मैं अपने बात कहे दे रहा हूँ 361 बिलियन टन्स याने के उसमें अगर 40-50 प्रतिशत भी जब रिट्रिवल करते आता है तो 125 येर्स के लिए पूरे देश के लिए बिलियन देने के लिए काफी है इतनी संपत्यां हमारे पास रखते हुए हम पूरे प्राइबेट प्राइबेट की बात कर रहे है अदानी पावर, अंबानी पावर, जिंदानी पावर, बंदानी पावर क्यों दे रहे है बाई समझ में नहीं आता पावर सेक्टर तो इतनी इंपर्टेंट चीज़ है कि देश की प्रगति विकास को मापने में दुनिया के पूरे इंडेक्स में परक्याप्टा पावर लुटलाइजेशन को ही माना जाता है कोंसा देश कितना परक्याप्टा इसका पावर है उसे से कता मालूम हो जाता है देश का तो क्यों आज प्रगत में दे दे रहे हैं, क्या बात है लाकों हमारे करमचार है बहुत अनुबवी लोग है क्यों देना पड़ रहा है, क्या बात है पुब्लिक सेक्टर में रहना चाहिए अगर पूरा पावर प्राइवेट में दे दो जिन आएगा, वो सरकार को ब्लाक्मेल करेगा देश को ब्लाक्मेल करेगा बहुत अनुब्लिक सेक्टर अनुब्लिक सेक्टर हमारा कार में, जो करमचारी वहां के उनके खून पस्यना से देश की जनता की यह प्रापर्टी है लाकों करोडों का प्रापर्टी है, लाकों करोडों का उस प्रापर्टी को आप हजारों करोडों में कुछ एक गिंती करके लेटी तेर बुक्स बना की आप दे दे रहे जैसे पावन हंस का किया गया था पावन हंस को जो एर अपपनी था सरकार का पर्बिक सेटर कम्पनी उसको जो बोनस मिलता था गवर्मेंट को जो डिविडेंड मिलता था उससे भी कम दाम में बेज दिये प्रिविटेशन के नाम पर रखते तो डिविडेंड तो मिलता कम से कम इसी प्रगार का इतने लाकों करोडों वाला प्रापरटी को यूही कुछी ले लेके कुछ कहानी बनाके अब उनका क्या नतिजा निकल रहे अज अधानी का क्या निकल रहे नतिजा जूटे मतलब चीजें बनाके बनावटी शेर्स का वैल्यू बढ़ाके कितना मतलब पूरे देश कत्रे में आ रहा है सारे बैंकिंग ववस्ता कत्रे में आ रहा है इसके लिए कौन जवाब देगा यह निकिस अंदाधन प्राइबेटाइजेशन जो मन में करो जो कहते जाओ करते जाओ यह बिल्कुल नहीं चलेगा नहीं चलने देगा बियारेस का पालसी है पावर सेक्टर मैं सीधे कह रहा हूँ प्रदान मंत्री जी आपके आथ में पावर है आज आप कर सकते हो लेकिन 24 के बाद तो हमी को आना है हम बिल्कुल पावर सेक्टर को आप प्राइबेट करते हो तब ही वापस ले लेंगे इसका मैं एक उदाहरन देता हूँ आपको यह कोई बड़ी बात नहीं है कुछ लोगों के बाद यह समझ मन नहीं आएगा कि एक ऐसे संभव होगा एर इंडिया का कहा नहीं समझी है एर इंडिया पहले टाटास के पास ही था प्राइवेट ही था तो इंडियन हेरलेंस था 1953 में उसका राश्चिय करन हुआ सरकार के पास आ गया फिर वापिस मोदी जी ने उनको फिर सेम टाटास को वापिस दे थिया जहां से आया था पिर वापिस चला गया है जब राश्चिय करन करना चाहता है सरकार के अंदर सरकार तो बिलकुल कर सकते है इसमे कोई रोगदान नहीं हमारे समयदान में उसका प्रावदान है हम कह रहे हैं पावर सेक्टर डेफिनेटली ब्रस का पालसी है वी विल टेक इट आउट इवन मुदी जवर्नमेंट विल प्रावदाइज प्रावर सेक्टर 90 परसेंट पावर सेक्टर विल बी केप्ट इन पब्लिक सेक्टर जो अच्छा कासा चल रहा है उसमें कामिया है ठीक है उसका बना देते हैं बरपूर पावर और मैं आश्वासन देता हूँ जैस के जनता को जैसा हमने अनबू है हमारे को तेलंगान राज में किया है मैंने लिया है Central City Authority से BRS को अगर चुना लेता है हिंदुस्तान के जनता हमको हमारे कंसार्शम हमारे लाइक मेंगर जो पार्टी से हमारे गुट को अगर चुनता है दो साल के अंदर जगमगाता हिंदुस्तान हिंदुस्तान के हर कसबा में हर गाउ में कोने कोने में उच्च गुनुवत्ता वाला बिजिली मिलेगा, बहुत अच्छा मिलेगा, निरंतर मिलेगा, यह मेरा वाइदा है देश के साथ, जो हमने तेलंगान राज में करके बताया है, और पूरे इंदुस्तान में यह की तेलंगान राज है, जहां 24 गटा का करंट का उपलब्दी हर हर सेक्टर के लिए है,